हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में और आज मैं आपको बताने वाली हूँ ज्योतिष व शास्त्रों के अनुसार नौ आदतें आपके जीवन में अवश्य होनी चाहिए। नंबर पहला, अगर आपको कहीं पर भी थूकने की आदत है तो ये निश्चित है कि आपको यश, सम्मान व अगर मुश्किल से भी मिल भी जाता है तो कभी टिकेगा ही नहीं। वॉश बेसिन में ही ये काम कर आया करें। नंबर दूसरा, जिन लोगों को अपनी झूठी थाली या बर्तन वहीं उसी जगह पर छोड़ने की आदत होती है तो उनको सफलता कभी भी स्थायी रूप से नहीं मिलती है। बहुत मेहनत करनी पड़ती है और ऐसे लोग अच्छा नाम नहीं कमा पाते। अगर आप अपने झूठे बर्तनों को उठाकर उनकी सही जगह पर रखाते हैं तो चंद्रमा और शनि का आपका सम्मान करते हैं, इससे मानसिक शांति बढ़कर अड़चने दूर होती हैं। नंबर तीसरा, जब भी हमारे घर पर कोई भी बाहर से आए, चाहे मेहमान हो या कोई काम करने वाला, उसे स्वच्छ पानी ज़रूर पिलाएँ। ऐसा करने से हम राहु का सम्मान करते हैं। जो लोग बाहर से आने वाले लोगों को हमेशा स्वच्छ पानी पिलाते हैं, उनके घर में कभी भी राहु का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। अचानक आ पड़ने वाले कष्ट संकट नहीं आते हैं। नंबर चौथा, घर के पौधे आपके अपने परिवार के सदस्यों जैसे ही होते हैं, उन्हें भी प्यार और थोड़ी देखभाल की ज़रूरत होती है। जिस घर में सुबह शाम पौधों को पानी दिया जाता है तो हम बुध, सूर्य और चंद्रमा का सम्मान करते हुए परेशानियों का डटकर सामना कर पाने का सामर्थ्य आ पाता है। परेशानियाँ दूर होकर सुकून आता है। जो लोग नियमित रूप से पौधों को पानी देते हैं, उन लोगों को डिप्रेशन जैसी परेशानियाँ नहीं पकड़ पाती। जो लोग बाहर से आकर अपने चप्पल, जूते, मोजे इधर उधर फेंक देते हैं, उन्हें उनके शत्रु बड़ा परेशान करते हैं। इससे बचने के लिए अपने चप्पल, जूते करीने से लगा कर रखें, आपकी प्रतिष्ठा बनी रहेगी। उन लोगों का राहु और शनि खराब होगा। जो लोग जब भी अपना बिस्तर छोड़ेंगे तो उनका बिस्तर हमेशा फैला हुआ हुआ होगा। सिलवटें ज़्यादा होंगी, चादर कहीं, तकिया कहीं, कंबल कहीं, उस पर ऐसे लोग अपने पुराने पहने हुए कपड़े तक फैलाकर रखते हैं। ऐसे लोगों की पूरी दिनचर्या कभी भी व्यवस्थित नहीं रहती, जिसकी वजह से वे खुद भी परेशान रहते हैं और दूसरों को भी परेशान करते हैं। इससे बचने के लिए उठते ही स्वयं अपना बिस्तर समेटते हैं। जीवन आश्चर्यजनक रूप से सुंदर होता चला जाएगा। पैरों की सफ़ाई पर हम लोगों को हर वक्त खास ध्यान देना चाहिए। हम में से बहुत सारे लोग भूल जाते हैं। नहाते समय अपने पैरों की अच्छी तरह से धोएँ। कभी भी बाहर से आते आए तो पाँच मिनट रुककर मुँह और पैर धोएँ। आप खुद ये पाएँगे कि आपका चिड़चिड़ापन कम होगा, दिमाग की शक्ति बढ़ेगी और क्रोध धीरे धीरे कम होने लगेगा, आनंद बढ़ेगा। रोज खाली हाथ घर लौटने पर धीरे धीरे उस घर से लक्ष्मी चली जाती है और उस घर के सदस्यों में नकारात्मक या निराश के भाव आने लगते हैं। इसके विपरीत घर लौटते समय कुछ ना कुछ वस्तुएँ लेकर आए तो उसे घर में बरकत बनी रहती है। उस घर में लक्ष्मी का वास होता होता जाता है। हर रोज घर में कुछ ना कुछ लेकर आना वृद्धि का सूचक माना गया है। ऐसे घर में सुख, समृद्धि और धन हमेशा बढ़ता जाता है और घर में रहने वाले सदस्यों की भी तरक्की होती रहती है। झूठन बिल्कुल ना छोड़ें, ठान लें, एकदम तय कर लें, पैसों की कभी कमी नहीं होगी, अन्यथा नौ के नौ ग्रहों के खराब होने का सदैव खतरा मंडराता रहेगा। कभी कुछ कभी कुछ करने के समय और पैसा कहाँ जाएगा पता ही नहीं चलेगा।
अच्छी बातें बांटने से दुगनी तो होती हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा बताना ना भूलें। Thank you and bye.